इस वीडियो में हम लेवल क्रिएट करेंगे। तो जो हमने लास्ट वीडियो में प्रोजेक्ट सेव किया था हम उसी को ओपन कर लेते हैं। अगर आपने रिसेंटली उसको ओपन किया है तो वो आपको यहाँ पर शो करेगा, नहीं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ओपन। ओपन पर क्लिक करने के बाद जहाँ पर हमने उसको रख रखा है जिस फोल्डर में, वहाँ पर जाकर उसको हम ओपन करा लेंगे। ये हमारा न्यू प्रोजेक्ट ओपन हो गया जो हमने सेव किया था। तो हम इसमें लेवल क्रिएट करेंगे। लेवल क्रिएट करने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे, जो प्रोजेक्ट ब्राउज़र में एलिवेशन शो कर रहा है by default east, north, south और वेस्ट। तो आप किसी भी इसमें से एलिवेशन को ओपन करा लें डबल क्लिक करके। जैसे मैंने ईस्ट पर डबल क्लिक किया तो यह यहाँ पर ओपन हो गया और ये हमें बाय डिफ़ॉल्ट दो लेवल शो करा रहा है, लेवल वन एंड लेवल टू। हम इसको यहाँ पर देख भी सकते हैं, जो इसका नाम है यहाँ पर लेवल वन एंड लेवल टू। जो यहाँ पर लेवल वन एनालिटिकल और लेवल टू एनालिटिकल, हम इसको अभी एनालिसिस नहीं करेंगे तो हम इसको डिलीट कर देते हैं। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और डिलीट, इस पर क्लिक करेंगे डिलीट। तो अब हमें यहाँ पर सिर्फ शो कर रहा है स्ट्रक्चरल प्लान के अंदर लेवल वन लेवल टू। हम इसको यहाँ पर देखें, ये तो इसका नाम है लेवल वन और जो ज़ीरो लिखा हुआ है ये इसकी वैल्यू है। हम इसको चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया लेवल वन पर और मैंने इसको नाम दिया जैसे, तो जब हम नाम टाइप करने के बाद एंटर करेंगे या क्लिक करेंगे बाहर तो हमें ये मैसेज शो करेगा, would you like to rename corresponding views. तो हमने इसका यहाँ पर लेवल वन से नाम चेंज करके फुटिंग लेवल किया है, लेकिन यहाँ पर जो प्रोजेक्ट ब्राउज़र में शो कर रहा है स्ट्रक्चरल प्लान के अंदर लेवल वन, तो अगर हम इसको यस करेंगे तो ये यहाँ पर भी इसका नाम चेंज कर देगा। अगर हम इसको नो करेंगे तो ये सिर्फ इसका यहाँ पर नेम चेंज करेगा, यहाँ पर प्रोजेक्ट ब्राउज़र में इसका नाम चेंज नहीं होगा। तो अगर हम दोनों करना चाहते हैं, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे यस, तो यहाँ पर देखेंगे प्रोजेक्ट ब्राउज़र में भी है इसका नाम चेंज हो गया। अगर हम इसकी वैल्यू चेंज करना चाहते हैं, जैसे इसकी वैल्यू ज़ीरो है, अगर हम इस पर क्लिक करें ज़ीरो पर और इसको माइनस में कोई भी वैल्यू डाल दें, जैसे मैं माइनस में टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड मैंने डाल दिया, ये एम एम में वैल्यू है, ये जितनी भी वैल्यू शो कर रहा है ये एम एम में है। अगर आप चेक करना चाहते हैं जो इसकी यूनिट चल रही है वो किस में चल रही है, मिलीमीटर में या मीटर में, तो उसके लिए आप शॉर्टकट यूज़ कर सकते हैं यू एन, या फिर यहाँ पर जाएँ मैनेज टैब में, सेटिंग पैनल में यहाँ पर क्लिक करें प्रोजेक्ट यूनिट्स। प्रोजेक्ट यूनिट्स में यहाँ पर देखें लेंथ, एरिया, हर चीज़ की अलग अलग यूनिट्स है। तो आप यहाँ पर देखें लेंथ, लेंथ हमारी किस में चल रही है, एम एम में। अगर चेंज करना चाहते हैं हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसे किसी भी यूनिट्स में रख सकते हैं। और यहाँ पर यूनिट्स की जो है डेसिमल प्लेसेस को चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर उसका सैम्पल चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद ओके बटन पर क्लिक करेंगे। लेकिन मुझे इसमें कोई चेंज नहीं करना, मुझे मिलीमीटर में ही काम करना है, तो मैं इसको कैंसिल करा देता हूँ, कैंसिल।
तो ये हमारा लेवल सेट हो गया यहाँ पर ज़ीरो वन फुटिंग लेवल। अब मैं इसको चेंज करता हूँ। लेवल टू जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक किया, मैंने इसको दिया ज़ीरो टू, मैंने यहाँ पर इसको दिया जैसे ग्राउंड लेवल, और उसके बाद एंटर। सेम वही पूछेगा चेंज करने के लिए, हम इसको चेंज करना चाहते हैं, यस। हम इसकी वैल्यू डाल देंगे यहाँ पर थ्री थाउजेंड है, मैं इसको ज़ीरो रखना चाहता हूँ, ये ज़ीरो आ गया। उसके बाद अब मुझे और न्यू लेवल क्रिएट करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आर्किटेक्चर डेटम पैनल के अंदर यहाँ पर क्लिक करेंगे लेवल, और ऐसे ही हम क्लिक करके लेवल बना देंगे। हम वैसे ही बना सकते हैं या फिर हम देख सकते हैं यहाँ पर टेम्परेरी डायमेंशन शो कर रहा है। अगर हम कोई डायमेंशन डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। जैसे मुझे डायमेंशन डालनी है यहाँ पर कोई, मैंने थ्री थाउजेंड एम एम डायमेंशन डालनी है, मैंने लिखा थ्री थाउजेंड और उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे और ऐसे ड्रैग करेंगे और इसको जब हम इसके अलाइन में लाएंगे तो हमें एक ये डैश लाइन शो करेगा। जब भी डैश लाइन शो करे क्लिक करा दें तो ये बन जाएगा। एस्केप बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे हमारा लेवल थ्री बन गया। इसे हम इसका भी अगर नाम चेंज करना है तो नाम चेंज कर सकते हैं, क्लिक करके ऐसे ज़ीरो थ्री और जो भी नाम डालना चाहते हैं डाल सकते हैं और उसके बाद एंटर। तो सेम पूछेगा नाम चेंज करने के लिए, यस। तो यहाँ पर देखें जब हमने लेवल बनाया है तो हमारे पास यहाँ पर फ्लोर प्लान्स भी आया है और सीलिंग प्लान भी आया है। हमें ये नहीं रखना तो हम इसको डिलीट कर देते हैं। मुझे और लेवल क्रिएट करना है, मैं और लेवल क्रिएट कर सकता हूँ। यहाँ पर क्लिक करेंगे आर्किटेक्चर और यहाँ पर क्लिक करेंगे डेटम पैनल में लेवल। तो जो हमने लास्ट लेवल बनाया था ये लेवल थ्री, तो इसमें हमारे जब हमने लेवल क्रिएट किया तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट बन के आया फ्लोर प्लान और सीलिंग प्लान। तो मुझे वो नहीं बनाना पहले से ही, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे प्लान व्यू टाइप्स। तो यहाँ पर ये सब कुछ सिलेक्ट हो रहा है। मुझे फ्लोर प्लान भी नहीं बनाना और सीलिंग प्लान भी नहीं बनाना, मुझे सिर्फ स्ट्रक्चरल प्लान बनाना है। तो मैं सिर्फ स्ट्रक्चरल प्लान को ही यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद ओके बटन पर क्लिक करेंगे और जो भी वैल्यू हमें रखनी है यहाँ पर वैल्यू डालेंगे, या बाद में भी हम इसकी वैल्यू को चेंज कर सकते हैं कभी भी। और ये ऐसे हमारा बन गया। उसके बाद एस्केप बटन प्रेस करेंगे, ये लेवल फोर शो कर रहा है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, इसको नाम दे देंगे जैसे, और इसका नाम चेंज करा देंगे यहाँ पर यस। तो ये हमारा बन गया। लेवल अगर और बनाना चाहते हैं हम कॉपी करके भी लेवल बना सकते हैं। हम इसको सेलेक्ट करेंगे, ऐसे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मॉडिफाई में आ जाएंगे हम और उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे कॉपी। कितने एम एम पर कॉपी करना चाहते हैं यहाँ पर हम वैल्यू डाल देंगे।
और उसके बाद एंटर। लेकिन कॉपी करने से क्या होगा, सबसे पहले तो हमें ये ब्लैक कलर में शो हो रहा है, बाकी जो है वो ब्लू में शो हो रहे हैं। इसका मतलब क्या है, ये लेवल तो बन गया लेकिन प्रोजेक्ट ब्राउज़र में ये हमें शो नहीं होगा। लेवल 5 प्रोजेक्ट ब्राउज़र में कोई लेवल 5 का नाम का प्लान्स नहीं है। तो वो हम अगर हम इस लेवल में जाना चाहते हैं, इस प्लान में जाना चाहते हैं तो कैसे जाएंगे, क्योंकि हमारे पास प्रोजेक्ट ब्राउज़र में शो नहीं कर रहा तो हम इसमें जा नहीं सकते। उसके लिए हम क्या करते हैं, हम जाएंगे यहाँ पर व्यू टैब में और यहाँ पर क्रिएट पैनल में यहाँ पर देखेंगे प्लान व्यूज़ और इस पर क्लिक करेंगे तो हमें क्या बनाना है, स्ट्रक्चरल प्लान, जो भी आप बनाना चाहते हैं, फ्लोर प्लान या रिफ्लेक्टेड, जो भी। तो मुझे स्ट्रक्चरल प्लान बनाना है तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया स्ट्रक्चरल प्लान, और जितने भी हमारे लेवल का प्लान नहीं बना हुआ होगा उनका नाम यहाँ पर शो करेगा। अब ये सिर्फ लेवल 5 का नहीं बना हुआ तो वो लेवल 5 को यहाँ पर शो कर रहा है। हमें इसको बनाना है, मैंने यहाँ पर इस पर क्लिक किया, इसको सिलेक्ट किया यानी कि, और ओके बटन पर क्लिक किया तो आप यहाँ पर देखें प्रोजेक्ट ब्राउज़र में हमें शो भी कर रहा है लेवल 5 और ये लेवल 5 ओपन भी हो गया। हम फिलहाल लेवल 5 को यहाँ पर क्लिक करके ये जो क्रॉस बटन है इसको क्लोज़ करा देते हैं। अब मुझे इसको नाम देना है लेवल 5 को कुछ भी, जैसे मुझे नाम देना है इसको 05, मैंने इसको नाम दिया रूफ फ्लोर, और वही सेम तरीका नाम चेंज करने के लिए यस। तो ये इस तरीके से हमने अपने लेवल्स क्रिएट कर लिए। जितने भी आप चाहते हैं लेवल क्रिएट करना उतने लेवल क्रिएट कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, और उसका आप कॉरस्पॉन्डिंग व्यू भी बना सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट में लिख सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने आसपास साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गंदगी ना फैलाएं, गरीबों की मदद करें, जो भी गरीब हैं उनकी हेल्प करें। Thank you.